वक्त हो चला है खास मुलाकात का। जी हाँ, Splits Villa के विनर Kavya Khurana से खास बातचीत की हमारे संवाददाता सौरभ शर्मा ने।
हाय गाइस, आज मैं आपकी सास बहू सीरियल में मुलाकात कराने जा रहा हूँ आपकी अपनी favourite Splitsvilla 9 winner Kavya Khurana से। काव्या को कौन नहीं जानता, she is the youth की जो सबसे फेवरेट स्टार बन चुकी है। काव्या, बहुत बहुत स्वागत है samachar plus में।
Thank you so much, Saurabh, and thank you so much for having me on the Saas Bahu serial.
Uh, Kavya, tell me, Roadies के बाद Splits Villa का जो सफर था, इजी तो नहीं था, हम देखते थे, तो how you managed things, because उसमें गुस्सा था, लड़ाइयाँ थी, प्यार था, मोहब्बत था, इमोशंस थे, so how you managed all things together?
Well, honestly, uh, Roadies से ज़्यादा एंटरटेनिंग Splits Villa था because Roadies में सिर्फ एक चीज़ थी, टास्क टास्क टास्क, और अपने सिर्फ गैंग मेंबर्स से बना के रखनी होती थी। बट Splits Villa पे it was all together different. There was romance, there was masala, there was fights. So बहुत कुछ, uh, बहुत सारे एलिमेंट्स थे Splits Villa में जो Roadies में नहीं थे, एंड डेफिनेटली बहुत ज़्यादा एंटरटेनिंग था Splits Villa. सो, uh, बहुत डिफिकल्ट थी जर्नी, लेकिन I think, uh, सबके साथ मज़ा इतना आया, चाहे लड़ने में चाहे टास्क करने में, मज़ा इतना आया कि बस अपने आप चीज़ें मैनेज हो गई।
Kavya, रियलिटी शोज पे एक सबसे बड़ा इल्जाम लगाया जाता है स्क्रिप्टेड होने का, तो क्या आपको लगता है कि कुछ कहीं ऐसा लगा कि yes things are getting scripted day by day?
Okay, so, uh, ये मैं सबको बताना चाहूँगी, सभी दर्शकों को, कि ये एक बहुत बड़ा आप लोगों का मिथ है कि ये चीज़ें स्क्रिप्टेड होती हैं। Well, it is a reality show and I think, uh, हमें भी नहीं पता होता है कि अगले मोमेंट हमारे साथ क्या होने वाला होता है। हम लोगों को बस, uh, it's like कि हमारी आंखें बंद होती हैं बिना पट्टी के, हमें कुछ नहीं पता होता अगले हमारे साथ क्या होने वाला है। एंड ऐसा कुछ नहीं होता है कि वो एक सीन लिखा होता है, सीन वन अब gurmeet, uh, Kavya को किस करेगा या अब मार्टिना वरुण को किस करेगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। uh, ये सारे रिएक्शंस हमारे अपने होते हैं। हमें बस एक, uh, एक मोटिव होता है हमारा शो पे होना और एक अच्छा शो बनाना, आप लोगों के लिए एंटरटेनिंग बनाना। और, uh, हम लोगों को I think Splitsvilla में बुलाया इसी पर्पस के साथ जाता है कि जैसी हमारी पर्सनालिटीज़ है हम वो चीज़ें, अ, प्लेट पे ला कर दें एंड शो को दें एंड, uh, एक अच्छा शो बनाए। सो I think हमारे जो भी रिएक्शंस होते हैं या जो कुछ भी होता है वो हमारी पर्सनालिटीज़ ही कहीं ना कहीं बाहर आती हैं। So it is not scripted.
Kavya, काफी टाइम से हम देख रहे हैं कि जो लोग Roadies के पार्टिसिपेंट्स हुए हैं, कंटेस्टेंट्स हुए हैं, this is getting in Splitsvilla, जिसकी वजह से शायद ये मिथ बन चुका है कि उन्हीं को चांस मिल पा रहा है, क्योंकि हमने देखा है Varun was a contestant, Gurmeet was Roadies contestant, आप भी Roadies में थे। सो आपको लगता है कि ये पीपल, क्योंकि होस्ट भी ऑलमोस्ट सेम है, तो वो मिथ उस तरफ से आ रहा है, उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
वेल, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी that Roadies is Very very difficult. आपको घंटों हज़ारों लोगों के बीच में लाइन में लगकर ऑडिशन देकर आप Roadies तक पहुंचते हैं। Splits Villa के साथ थोड़ी चीज़ें डिफरेंट होती हैं। Splits Villa में चैनल जिस जिसको पसंद करता है, इवेंचुअली ये चैनल की प्रॉपर्टी है, चैनल एक शो बना रहा है, सो चैनल को जो जो लगेगा कि उनके शो के हिसाब से ये ये जन फिट है, वो उन्हीं लोगों को कास्ट करते हैं।
जो हम मोहब्बत देखते हैं, रिलेशनशिप देखते हैं, ऑफ ऑन
फिलहाल शो को कर लेते हैं वाइंड अप, लेकिन कल फिर हाजिर होंगे।
यू विद गुरमीत, और uh, क्या आपको लगता है कि प्यार uh, असली नकली होता है?
Well see, all I would say is अगर uh, यार वहाँ पर सीन ऐसा होता है कि आपके फ़ोन्स ले लिए जाते हैं, आपको ग्राउंडेड किया जाता है, बाहर की दुनिया से कोई कनेक्शन नहीं होता है, कुछ भी नहीं होता है, एंड हमें बस वहीं पर उन लोगों के साथ दिन रात बिताना होता है। सो आई थिंक uh, वहाँ पर आपको connections banana is the show's format, so आपको ऑटोमेटिकली किसी ना किसी से वहाँ प्यार हो जाता है और कुछ मुझे मेरे और गुरमीत जैसे लकी लोग निकल जाते हैं एंड uh, वो रिलेशनशिप कंटिन्यूड रहती है and we are very thankful to Splitsvilla and MTV for that.